पती पतनी में अगर मनमुटाव हो तो उसे जितनी जल्दी सुल्जा लिया जाए उतना बेहतर होता है लेकिन अगर ये मनमुटाव नफरत में बदल जाए तो इसका अंजाम क्या होता है वो हम आपको जहांसी में हुई दिल दहला देने वाली एक सची घट्टा की जरीए बत कुमारी को लगा कि वो पकड़ी नहीं जाएगी लेकिन जब पुलिस ने घट्ना की बारी की से जाच की तो इसकी परत दरपरत खुलती चली गई और अपने पती के हत्या में शामिल आरोपी पतनी राम कुमारी और उसके प्रेमी आदर्श को पुलिस ने ग्रफतार कर लिय दरसल जहासी के बिज़ोरा गाउं का रहने वाला 30 वर्ष ये लोकेंदर पटेल पेशे से किसान था लोकेंदर के शाधी साल 2010 में राम कुमारी से होई थी शादी के बाद से ही पती-पतनी के बीच किसी न किसी बात को लेकर अक्सर विवाद होता था जिस वजा से दोनों का विवाहिक जीवन ठीक नहीं चल रहा था और इसी बीच रामकुमारी की पडोस में ही रहने वाले चचेरा देवर आदर्श पठेल से नस्दीकिया बढ़ने लगी आदर्श की उम्र 20 साल थी और रामकुमारी की उम्र 28 वर्ष यानि दोनों के बीच करीब 8 साल का फासला था आदर्श का अपने चचेरे भाई लोकेंदर पठेल के घर आना जाना था दोनों के बीच नस्दीकिया बढ़ने लगी और फोन पर बातचीत शुरू हुई पती से जगड़े के बाद नाराज पतनी अपने चचेरे देवर आदर्शों से फोन पर घंटों बात करती थी जबकि पती के सोने के बाद रात रात भर दोनों फोन पर एक दूसरे से बातचीत करते थे एक तरफ आदर्श और रामकुमारी के बीच नजदी किया बढ़ रही थी और परिवार कसदसे होने के कारण आदर्श और रामकुमारी के बीच शुरू हुए प्रेम संबंदों पर किसी को शक भी नहीं था ये हाल तब था जब पुलिस के पास मुबाइल रिकॉर्ड मौजूद था करीब चार महिनों के बाद पुलिस ने मामला सुलजा लिया जानकारी के अनुसार 21 अगस्त 2021 का वो दिन जब कहानी ने नए विवाद के साथ नया मोड ले लिया हुआ ये कि लोकेंदर ने अपनी पत्नी रामकुमारी को अपने चचेरे भाई आदर्श पटेल के साथ घर में ही अपत्ती जनक हालत में देख लिया तबी से दोनों के बीच मन मुटाव और बढ़ गया लोकेंदर ने आदर्श को घर आने से मना कर दिया और पत्नी से मुबाईल छीन कर सिम तोड कर फेंक दिया कुछ दिन बाद आदर्श ने एक मुबाईल और सिम काड अपने नाम से लेकर प्रेमी का भावी रामकुमारी को दे दिया दोनों के बीच कुछ दिनों तक बातचीत हुई लेकिन पकड़े जाने के डर से आदर्श ने मुबाइल और सिम वापस ले लिया लेकिन दोनों के बीच का प्यार नई उचाईयों तक पहुँच चुका था वहीं दूसरी तरफ पती की सक्ती के बाद ना तो वे दोनों मिल पा रहे थे और ना ही फोन पर बातचीत कर पा रहे थे इससे दोनों ने लोकेंदर को अपने रास्ते से हटाने का प्लान बनाया 30 सितंबर को साजिश के तहट रामकुमारी अपने पती लोकिंद्र को खेत पर लेकर गई उस समय प्रेमी देवर कुलहाडी लेकर खेत में छिपाता जब शाम को दोनों घर जाने लगे तो देवर ने पीछे से लोकिंद्र के सिर पर कुलहाडी से हमला कर उसकी निर्मम हत्या कर दी इसके बाद लाश को ठिकाने लगा दिया लोकिंद्र की हत्या के बाद परीजन पुलिस पर लगतार दबा बनाते रहे वहीं पुलिस को पत्नी पर शकना हो इसलिए आरोपी पत्नी रामकुमारी ने अज्यात लोगों पर हत्या का केस दर्ज कराया था बाद में परिजनों ने गाउं के परधान समेत चार लोगों पर हत्या करने का आरोप लगा दिया जिसके बाद परिजन कलेक्ट रेट में धरने पर बैड़ गए उस वक्त पुलिस अफसरों ने समझा कर धरना परधाशन समाप्त कराया इस धरने में मिर्तक की पत्नी रामकुमारी भी शामिल थी इस मामले में पुलिस की लगतार जांच चल रही थी अब तक इस घटना को चार महीने बीच चुके थे और पुलिस को हत्या रोपियों का पता नहीं चल पा रहा था पुलिस ने हर सिरे से जांच शुरू की और तफ्तीश में पता चला कि हत्या से 6 महीने पहले पतनी की एक नंबर पर सबसे अधिक यानी 11,374 मिनट लगबग 189 घंटे बातचीत हुई है और पुलिस ने जब इस नंबर की जांच की तो पता चला कि ये और कोई नहीं बलकि 100 मीटर दूर रहने वाला मिर्तक लोकेंदर पटेल की पतनी का चचेरा देवर आदर्श ही है जब भी वह फिरी होती तो फोन पर प्रेमी से ही बात करती थी रात में भी पती को सुला कर वह छुपकर प्रेमी से रात भर बाते करती थी यहीं से पुलिस को दोनों आरोपियों पर शक हुआ जिसके बाद पुलिस ने सक्ती से पूछताच की तो इस हत्याकारण की परत दर परत खुलती चली गई और पुलिस ने इस हत्याकारण का खुलासा करते हुए हत्यारोपी पत्नी और उसके प्रेमी देवर आधर्श को ग्रफतार कर लिया ब्यूरो रिपोर्ट टाइम 24 निज